आजकल ट्रैफिक चालान होना एक आम बात हो गई है। आप अपनी बाइक या कार लेके कहीं जा रहे होते हैं और ऐसे में आप थोड़ी बहुत कुछ गलतियाँ कर देते हैं, ऐसे में पुलिस उसे देख लेती है। उसके बाद ऑनलाइन अपने मोबाइल से ही फ़ोटो खींच के एक बड़ी रकम में आपका चालान कर देती है। उसके बाद आप काफ़ी ज़्यादा परेशान हो जाते हैं। पाँच हज़ार, दस हज़ार, पंद्रह हज़ार, बीस हज़ार रुपये ऐसे तक के चालान हो रहे हैं। तो इसी समस्या का मैं आपको समाधान बताने वाला हूँ। तो नमस्कार मित्रों, मेरा नाम है आदित्य, आप देख रहे हैं लॉ मंत्रा यूट्यूब चैनल। आज के वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं कि यदि आपके कार या फिर मोटरसाइकिल या फिर किसी वाहन का चालान हो गया है तो ऐसे में उस चालान की जो राशि है उसे आप कैसे कम करवा सकते हैं, यानी चालान की राशि को माफ़ कैसे करा सकते हैं, इसी संबंध में आपसे मैं बात करने वाला हूं। तो ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो अगर आपका चालान हुआ है या फिर नहीं हुआ है तो भी आप लोग ये वीडियो ज़रूर देखिएगा, क्योंकि अगर आपका चालान हो गया है तो ऐसे में आपको पैसे पेड करने हैं, और यदि आपका नहीं हुआ है तो हो सकता है भविष्य में आपका चालान हो जाए। तो ऐसे में आपके लिए भी ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा यूजफुल होगा। तो ऐसे में आप लोग ये वीडियो पूरा देखिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो देखिए, ट्रैफिक चालान हो जाने के बाद उसे भरने के चार तरीके होते हैं। पहला जो तरीका होता है, आप जब चालान हो रहा हो उसी समय उस राशि को भर दें, आपका जो चालान है वो समाप्त हो जाएगा। लेकिन ऐसे में आपको पूरे पूरे पैसे देने पड़ेंगे, जितना का आपका चालान हुआ है आपको सारी रकम देनी पड़ेगी। तो पहला ये तरीका हो गया कि आप जहां चालान हो रहा है, जो पुलिस वाला आपका चालान कर रहा है उसी को जो भी अमाउंट है आप पेड कर दें, ऐसे में पूरी रकम आपको देनी पड़ जाएगी। दूसरा तरीका ये होता है कि आप ट्रैफिक कार्यालय से जाके इस चालान को भर सकते हैं, यानी एक ट्रैफिक कार्यालय जिला में होता है, आप वहां पे जाएंगे और वहां पे चालान की जो राशि है उसे पेड कर देंगे। यहां से भी जो पूरी पूरी राशि है आपको वही भरनी पड़ेगी, एक भी पैसा आपका माफ़ नहीं होगा। तीसरा तरीका होता है ऑनलाइन। आप ऑनलाइन भी चालान भर सकते हैं, लेकिन इसमें भी आपको पूरा पूरा रकम भरना होगा, एक भी पैसा आपका माफ़ नहीं होगा। अब जो मैं आपको चौथा तरीका बता रहा हूं, उस तरीका का अगर आप लोग फॉलो करते हैं तो ऐसे में आप काफ़ी हद तक अपना चालान माफ़ करा सकते हैं। जितना आपका चालान हुआ होगा, मान लीजिए उसका 25 से 30 परसेंट तक ही आपको चालान की राशि पेड करनी पड़ेगी और इतने में आपका सारा खर्चा भी हो जाएगा। तो देखिए, ऐसे में आपको कोर्ट जाना पड़ता है, यानी जब चालान आपका हो जाता है उसके कुछ दिनों के बाद आपके फाइल को जो ट्रैफिक पुलिस है वो कोर्ट में भेज देती है। जब आपका फाइल कोर्ट में चला जाता है उसके बाद यदि आप वहां से जाके चालान की राशि को पेड करते हैं तो आपको काफ़ी कम चालान देना पड़ सकता है। तो यदि आप कोर्ट से जाके चालान को भरते हैं तो ऐसे में आपका चालान काफ़ी हद तक कम हो जाएगा। और कभी-कभी तो ऐसा होता है कि पाँच हज़ार का चालान हुआ होता है और आपकी गलती कोर्ट नहीं पाता है, आपके पास सारे डॉक्यूमेंट्स होते हैं, तो ऐसे में तो आपका चालान पाँच सौ रुपये तक कोर्ट कर देता है, दो सौ रुपये तक कर देता है। तो ये कोर्ट की इच्छा होती है कि कितना हद तक आपके चालान को वो माफ़ कर दे।
यदि आपका भी ऐसे ही चालान हुआ है और आप उसे माफ़ करवाना चाहते हैं, मान लीजिए आपका दस हज़ार का चालान हुआ है, तो ऐसे में आप तीन तरीकों से तो चालान भरते हैं, तो ऐसे में तो आपके दस हज़ार रुपये लग जाएंगे। लेकिन यदि आप कोर्ट में जाके उस चालान को भरते हैं तो आपके तीन से चार हज़ार रुपये में ही काम चल जाएंगे। कोर्ट में जाने के बाद आपको एक वकील वहाँ पे करना होगा। यदि आप वकील नहीं करते हैं और थोड़ी बहुत आपके पास जानकारी है तो ऐसे में स्वयं ही आप इस काम को कोर्ट में कर सकते हैं। कोर्ट में जाने के बाद आपके चालान का रसीद के साथ आपको एक कॉन्फेशन लगाना होता है, यानी एक एप्लीकेशन लगाना होता है। आप उस एप्लीकेशन में लिखते हैं कि आपकी जो गाड़ी की संख्या है वो इतनी है, इसका इतने हज़ार रुपये का चालान हो गया है। ऐसे में आप एक गरीब व्यक्ति हैं या फिर एक स्टूडेंट हैं या फिर कहीं बाहर रह के पढ़ाई करते हैं, जो भी आपकी ऐसी बात है वो लिख सकते हैं। और ऐसे में आप मुकदमा लड़ पाने में सक्षम नहीं हैं, आपका जो भी जुर्म है आपको स्वीकार है। ऐसे में आप कोर्ट से निवेदन करेंगे कि कोर्ट जो है वो जुर्माने के आधार पे आपका मुकदमा समाप्त कर दे। उसके बाद जब ऐसा एप्लीकेशन आप कोर्ट में देते हैं तो कोर्ट क्या करता है, आपके जुर्माना जो लगा है, जो भी चालान की राशि है उसे ज़्यादा हद तक माफ़ कर देता है। उसके बाद जो राशि फाइन लगाता है कोर्ट, आपको उतना ही देना पड़ता है। यानी दस हज़ार का चालान हुआ है और कोर्ट ने फाइन कर दिया एक हज़ार रुपये, तो ऐसे में आपको दस हज़ार रुपये नहीं देने पड़ेंगे, सिर्फ एक ही हज़ार रुपये देने पड़ेंगे। उसके बाद आप ये एक हज़ार रुपये दे देंगे, पेड कर देंगे, उसके बाद आपका वो चालान समाप्त हो जाएगा और इन सब झंझट से आप बाहर निकल जाएंगे। यानी काफ़ी हद तक आपको मदद मिल जाएगी और काफ़ी पैसा बच जाएगा अगर आप इस तरीके को अपनाते हैं। और चालान आपका कोर्ट में चला जा रहा है तो आपको घबराने की बिल्कुल भी आवश्यकता नहीं है, ना ही आपके पुलिस वेरिफिकेशन में कोई दिक्कत आएगा, ना ही आपके जॉब में दिक्कत आएगा। आपको इससे फ़ायदा ही होगा कि आपकी चालान की राशि माफ़ हो जाएगी। तो यदि आपका भी चालान ऐसे हुआ है तो आपको ये चौथा तरीका ही अपनाना है अगर आप अपने पैसे बचाना चाहते हैं।